तो विदान सबावें गैरसेंड सत्र तु खत्म हो गया लेकिन सत्र के दौरान विशेश अधिकार हनन का मामला अब उत्रा खंड की राजनीती का तापमान बढ़ा रहा है राजे सरकार अधिकारियों पर लगाम लगा पाने में नाकाम साबित हो रही है ये आरोप कोई और नहीं बलकि प्रीतम सिंग लगा रहे है अब इसको लेकर कॉंग्रेस लगातार सरकार को घेड़ने का काम भी कर रहे है वहीं सत्ता पक्ष के खेमे के लोग विपक्ष पर ही सवाल खड़े कर रहे है यानि एक तरफ से वार हो रहा है दूसी तरफ से पलट वार हो रहा है कांग्रेस की तरफ से प्रीतम सिंग ने कैसे किया सरगार पर परहार और फिर कैसे हुआ उसको लेकर वार और पलट वार पहले ये रिपोर्ट देखिए और फिर सीधा रूप करेंगे अपने महमानों की तरह सदन के दोरान ही विशेशा अधिकार हनन का मामला भी लेकर आए जिसके बाद पीड की तरफ से सरकार को मामले के संग्याल लेने के निर्डेश दिये गए लेकिन कॉंग्रिस के नेता मुके सचीव के तरफ से की गई अंदेगी पर अभी भी खफा दिखाई दे रहे हैं कॉंग्रिस की विधायक प्रितम सिंग ने कहा कि अधिकारी प्रोटोकॉल का पालन करने को त्यार नहीं है जिसके चलते इस तरीके के चक्राव की स्तिदी भी पैदा होती है उन्होंने कहा कि वो सत्र के दोरान मुके सचीव से मुलाकात करने गए थे लेकिन जिस प्रकार की अंदेगी उनके तरफ से की गई है वो समझ सेप पर है जानता था इस बात को कि अगर हम वहां पर कोई रियक्शन देते तो सीधा सीधा आरो लगता कि कॉंग्रिस की चार विधाय गए और चीफ सेक्रेटरी के कक्ष में जाकर के अवद्र व्योहर किया तब सरकारी में हमारे विरोध में होती और सारे सरकारी अधिकारी में हमारे विरोध में होती हम वहां से चुपचाप चले आए और हमने विशिशा अधिकार हनन दिया तो कोई कुछ नहीं कहता है विशेषा दिकार हडन का मामला सदन में उठाया है जिस पर अध्यक्ष को कारवाई अमल में लानी है बीजेबी प्रदेश अध्यक्ष की इस बयान से एक बात तो साफ है कि वो भी अधिकारियों के रवाईय से खफा है लेकिन खुले तोर पर भी कुछ बोलने से बत से नजर आ रहे हैं अधिकारियों पे बेलगम होने के आरोबाई दिन लगते रहते है लेकिन इसके बावजूद भी उन पर कारवाई करने के बजाए उन्हें सकता का संरक्षन प्राप्त हो जाता है अब कॉंग्रसी विदायकों ने विशेशा अधिकार हनन का मामला लाकर सिस्टम पर सवाल खड़े करने का काम किया है अबे कैंतूरा इंटिया वॉइस देहरा दूँ प्रीतम प्रहार और पॉलिटिक्स गैरसैन में हुआ गदर अब उत्रा खंड की सियासत को गर्मा रहा है सीधा रुक कर रहे हैं अपने मेमानों की तरफ आपको बदा दे आज हमारे साथ जो मेमान शामी लो रहे हैं वो आपकी स्क्रीन पर आ चुके हैं अब सवाल यही की आखिरकार गैरसैन में जो कुछ घटा अब उसको लेकर सियासत प्रशन पूछ रही है और यह प्रशन उठाए हैं खुद प्रीतम सिंग ने प्रीतम सिंग कौन प्रीतम सिंग पूर्नेता पतिपक्ष पूर्प्रदेशत धक्ष उत्तराखन कॉंग्रेस के सबसे दिगगत चहरों में से एक और लगातार चक्राता से चुनाव जीतते हुआ है शुरुआत इस चर्चा की शीषपाल बेश्ची आपके साथ करना चाहेंगे नराज क्यों है इतना सीएस से शीषपाल जी मेरी वाद आ रही आपको आरी आरी शीषपाल जी मैने का इतना नराज के हो है मुक्के सची से देखे शीषपाल जी उत्राखन में जो है जेरोगेशी पेलगा में है इसके बहुत पारे उढ़ारें और ये कॉंग्रेस विधाइकों का ही सवाल नहीं है ये विधाइका का सवाल है प्रदेश के अंदर काई वो बात्ता के विधाइक हो चाहे कॉंग्रेस के हो या निर्दली हो या निर्दलों के चूंकि अगर विश्यषपालिकार का हनान होगा विधाइकों का तो कोई विधाइक इसको बढ़गा समय करेगा और प्रदेश में सब्सक्राइब तो फिर लिदाए को कि अलग बात है। तो इस बात को यह समझ नहीं पा रही है आखिर बेलगाम क्यों है यह समझ से परेगी बात है और आपको याद होगा कि पहले विधाय का आदेश चोहंगी ने पिछली बार भी विधान सभा में गिता है जिकार अनम का मामला उठाए था सवाल पूछो फिर मैं ठाकुर जी के पास आपके अपनी बात रख दिया आपने मैं रोका नी टोका ने आपके वक्त अफसर शाही बेलगाम नहीं थी अफसर सारे सुनते थे देखे तिलग जी ब्यूरोक्रेशी पर नियंवन इस राजिया में एक बड़ी समस्या है लेकिन अकर आप कॉंग्रेश के दोर की बास आपको बात पता होगा कि राथ को बारावजी भी पंदेश के नाइस के मुटों पर जियो ने आप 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 नाम लेकर पूछूंगा स अवाल तो फिर आप काएंगे किसी एक खास व्यक्ति को टार्गेट कर रहें मैं तभी पूछ रहा हूं आपसे कि आपके सरकार में अफसर शाही बेल अगाम नहीं थी अच्छा मतलब अफसर शाही आपके वक्त में बेल अगाम नहीं थी ठीक अभी अब इनो उस पर भी आउंगा थीक नविन ठाकुर जी सुना आपने वो यह कहरे कि मसला विधाइका का है मसला विधाइकों के सम्मान से जुड़ा है और अफसर शाही बेल अगाम है यह लड़ाई यहां से शुरू होती है यहां परятиस को बता रहे हैं इंके थी का इस बाता यह लेकिन इनके शावशन में शयाद डिकर पूरी बात मारे क Clapton अऑन से शावशन में उसराशन की शुरू है है तो इनकी पोल पट्टी खुली जो अभी ये बता रहे थे कि नहीं अफसर साही दाइरे में थी कितनी बेल अगाम थी क्या हाल था कि परदेश अध्यक्त को जो है दिन्ली चिखे लिखने परती थी वह सायद भाइसा भूल गया होंगे लेकिन इस बात को हम भी मान रहे हैं कि अगर कोई अधिकारी उनको सम्मान नहीं दे रहा है तो निश्चित तोर पर ज़रा अधिकारी पर कारवाई थाकुर जी कब हो ही कारवाई मैंने का कारवाई होनी चाहिए और पीट का वो तो यह कह रहे है विश्य की आपके मंत्रियों की भी नहीं सुनते है अधिकारी वी जबत शिखें कि सम्मान को समान होना चाहिए और कुकि मामला पीट के अंदर का है निया। पुषकर सिंग्धामी जी ने किया और अफ्सरों के पेज कसने का काम लगाने का काम भाटता के सरकार में यानि ठाकुर जी आप मुझे यह कह रहें कि जो खंडूरी जी नहीं कर पाए वो धामी जी कर रहें अच्छा मुझे ऐसा लगा है आपकी बात से की हमने किया तो तो दन्यवाद आपका तिलग जी की आपने याद दिलाया कि उस सरकार में भी हमारे खंडूरी के तरह कर दिलाया कि जिस परकार आज लगाम कई जा रही है अच्छी कि घोड सवार नकेल कसने आनी चाहिए बिल्कुल है वही असरी बुट सवार होता है यह कादूरी जी मैंने इसलिए जिक्र किया था इस निया शिंट जिटकी बात है आप दर्शंद जी पता देंगे चलिए दर्शंद भी नराज़की वादिब है या नहीं सवाल ये सवाल है वह यह के रहे कि अगर वे लगाम है तो कब नहीं यह बीटो सवाल है कि नहीं दर्शंदी तिलग जी अफसर शाई बहुत लंबे समय से उत्राखंड में हावी रही है चाहिए बार्चिनता पाड़ी सर्कार रही हो उससे पूर में कॉंग्रेसी सरकारे रही हो दरसल जो अफसर है इनको मोटी तनखा पर इसलिए यार रखा गया कि ये हमारे उत्राखंड में जो योजना हैं उसको अच्छी योजना एलागू करें उसके जो इनका काम हो करना चाहिए लेकिन ये तो मुझे लगता है कि नेताओं से भी ज्यादा बड़ी नेता बन गए है और जब सत्वार जी महराज से कद्दाव और निता को आग बिदार सकते हैं और इसके लवा अन्नी केमिनेट मंस्यों को भी हाल में उन्होंने जो कि सही मंस्यों ने शिकायत करिए विजाए को ने शिकायत करिए लेकिन ये जो बेलगाम लगाता होते जा रहे मैं ये लेकिन अफसरों पर नकेल डाना सबके लिए नितान ताउशक है इन्होंने हमारे उत्राखंट का बंटाधार कर दिया है इन अफसरों ने और मैं आपको बतना चाहता हूं ये क्यों बेलगाम हुए है इसकी जड़ में जाना जरूरी है क्योंकि जब इनका हम गलत इस्तमाल करते हैं जब इनके हम गलत कर्वाते हैं तो हमारी हीमत नहीं होती है कि आप लगाम क्यों है आप इसे में आथ निखा रहें हैं चूंकि उल्केर पेस्ता बंटा ले लिएगोए हैं और अन्य कई घोटाले से पहले पूर्विद में हुए तो ये कहीं न कहीं जो है सरकार में बैठे मंतरियों के और इनकी मिली भगतिया मुख्यमंतरी के शेफर होता है इसलिए ये बेलगाम होते हैं अन्य ता इनकी क्या मजाल है कि ये जो है हमारे नेताओं को आप दिखा सके ये नोकर है नोकर सामतर नोकर ये नोकरी करने हैं मोटी तनखा पर इनको तो आदेश इंका होने की तहीं उल्टे उनको आदेश ने लगा रहे हैं दूसरी बात आप देखिए अभी मुक्यमंतरी जी जब रिटार्ड होने के बाद भी इनको ही वापस जो है अपने सलाकार क ये तुलफा है उत्तराखन सकार का राज्य की आधी अबादी के लिए सरकानी तौकरियों में 30 प्रतिशत का ख्षयतिज आरक्षन महिला स्वशक्ती करण में मील का पक्तर सापित होगा सामाजी प्राइ के भावना से भरे इस निर्णय के दूर्गामी परिनाम निश्चित उत्तराखन राज्य में मातर्सक्ती का भठ बड़ा इन है हमारी माताअ वे भहनी बहुत संदॉष करती है बहुत प्रिसेनी है बहुत लगशं के पहते हैं हमारी सरकार के दौरा जो नेड़े लिया जा था वो एक गधएव बन गया था इन जिए इसके लिए उत्तराखन की अब्लेक्टी को। सब को माता हों दहने को, सब काम रहता हूं, बधाई रहता हूं. महिलाओं को, शिक्षाद को चाहन के बाद, धामी सरगार ने उनके सपनों को मोर्तरू देने के लिए ये कादम उठाया, तो राज की महिलाओं ने इसका खुले दिल से स्वाकत किया. मेरा अरक्षन इसे ज़रूरी है ताकि महिला खुद को स्वावलम्भी बना सकें, क्योंकि हर छेत्र में जब तक महिलाओं की भागीदारी नहीं होगी तब तक हमारा देश है वो आगे तरक्की नहीं कर पाएगा और मैं तो इस खहुँआँ कि उत्राकर सरकान भी ज़रूरी होना चाहिए ताकि हम कहीं पर भी जो एहम फैसले हैं चाहे वो हमारे राज्ये के लिए हैं चाहे वो हमारे देश के लिए हैं उसमे हमारी आवाज को तुना जाए प्रदेश में आरक्षन का लाव उन सभी महिलाओं को मिलेगा जिनका उत्रामिंड राजी का डूमिसाइल है चाहे वो राजी के बाहर किसी भी इस्थार पर रहती हो उत्राक्ष सरकार आधी आदादी की जहभागिता बढ़ाने के लिए उनको भार्थिक और सामाजिक मस्बूती देने के लिए प्रदिपत्र है संकल्पित है मैंने कि आधीकारियों को इस बात का इल्म नहीं होता कि किस विधायक की सुननी और किस विधायक की नहीं सुननी इप इसका जवाब आपसे बहतर कोई नी दे पाएगा उधार अदू सर आप चारेंगे नो धार अदू आप चाहेंगे तो मैं बताता हूं नाम लेकर आप चाह रहें मैं नाम लेकर बता हूं दर्शनी देख लिए आपके सामने मैंने कई बार मोगा दिया बीची को बीची कह रहा है नाम लेकर बताओ अब तेरी फाइल मेरी फाइल अब तेरी फाइल और मेरी फाइल फिर सुन लेगे आचा ठाकुर जी जर्शनी गलत बहुना तो फिर एक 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 अब तो याद हो का जब यात्री किराए में थाड़े में बुरिती वी तो परदेश के परिवान मत्री घर्मन राम भाइजी नेका मेरे संग्यान में यह यह अंदीन फैसला परदेश के मुख्यमंत्री लेंगे तो अजिकारी उने का नहीं जी हमने फैसला ले लिया है एक अच्छा एक सब्सक्राइब लेकिन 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 एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बेसी और यह अधान ने एक केसरी वाला डाय लोग मारा था खाता न भाहि जो हरदा बोले वही सही याद आया आधै आढ़रों जो अग मारा को वो धर्यच के लेकिन बोले वही सही पते है क्यों कहाता उन्हें अगर मैं सही हूं तो कि किस वाक्य को लेकर कहा था उन्होंने यादा आप लोगों को अगर मैं सही हूं तो हरक सिंग रावत के मसले को लेकर और हरक सिंग रावत सत्ता में रहेकर बताईए जो डिप्टी सीम आघोशित थे अधिकारी उनकी नहीं सुनते थे अधिकारी उनकी नहीं सुनते थे और वो बकादव की मुख्यमंत्री का आधेश है मेरी नहीं सुनते है इस वज़े से अधिकारी मेरी नहीं सुनते आज तो कैमिनेट की बाशा के लग रहे हैं, खुले आम, बुरा किस्टी हो रही है। ओके नवीन ठाकुर जी पहले आप पर दरशन दोबाल दी आप तिलग जी, आपकी बाद से जो है इसने असाज होगे बिस्ती जी, किसका जवाब देते नहीं बन रहा है। और दायवाएं की जवाद के लिए आप तिलग जी बाद का जवाब देती दिये, आप जो इसने बने में बोड़ाज करें बैट के, कि हमारी सरकान में जो है, काईरे में अफसाही रहती थी, वो तिलग जी में एक ही बाते में आपकी सारी पोल खोल दी, मैं समझ सकता हूँ आ आप आपकी पार्टी का आपको बचाव करना है, लेकिन लोग तंसर में परियों परियों जन्ता जवाब देती, आपकी तो बारी थी जैसा आप चाह रहे थे, आपके मंत्रों के लिकारी सुन रहे है ठाकुरी जी, यही समाल आपसे है मेरा, एक में टेक्नाट विशी, पनखथ खरके लिए एक मनट रुखिये ना, एक मिनट से भी हमाचल में यह फॉइंट पास से बाहा है, हमाचल अभी छोड़ी है, हमाचल गुजराग छोड़ी है उत्रा खट में रहते हैं, आपकी सरकार है कि पास लिपर डिजर के इसे बहनगा, दूसरी काबनेट में हमा बढ़ाएं थाली केमिनेट में पारियों सिर्ट अपने दाने तौर मुझे जो है इनके बिढ़ने कारड़ी तो आज दूर। डिरोक्रिसी इनके हाथ ते निकल गई ज़हा है, तो बात की एक बात है कि उत्रा खंड पूरी तरह से सपीट पोष्ट के हाथ से नियंटरन का खतम हो गई, और पूरा नियंटरन आज उत्रा खंड का जुरुक्रिसी का हाथों पे चला गया है इसलिए आज एंस जैसे अस्टाल में 700 राजस्थानी बर्थी होते हैं इसलिए आज लगबख सारे सरकाभिस अस्टालों में जो उपकरण हैं और फरजी कंपँनिये से खरिद करके उनके रिश्ड़र जो अनके रिश्डर है वो फरजी कंपँनिये चला रहे हैं और यहाँ पर जो है हमको फर्जी उक्यमेंट से हर अस्ताल गंदर दे रहे हैं और इस तरह की तमाम जितने भी गोटाले हो रहे हैं उसमें भार के लोग सामें अभी संजीव चत्रवेदी का नाम अभी आया था यह सब लोग व्यूरो क्रेसी कि हापने जब पू इनको लड़ना है और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारूब लगाना है और हम उसमें खुब फाइदा उठाएंगे और इसलिए अज तरह नियंतरन पूरी तरह से दूरो क्रेसी के हाथ में चला गया है इसके लिए अब एक ही तरीका है कि कोई केद्रिवाल जैसा शासक यह आए और में आए अद्मियां पर आए गिए बिलकुल आख से आख मिलाने कि हिम्मत को यह नि करेगा और यह चुहे की तरह कारें चुहे की तरह सीधे आएंगे यह जो भी वपर शेर पने अब कुम हमें है इस लिए तो आपने कल देखा कि जी वालज का बहाने बिलकुल बि सब्सक्राइब तो आज उनको कहना यह था कि आपके पार्टी है मैं मान रहा हूं इस वात को चमतकार करते हुआ पार्टी में भी मान रहा हूं सब्सक्राइब तो आपके पार्टी में सब्सक्राइब क्या हो सकता है दर्शंजी उत्रा खंड पे आएं सब्सक्राइब दर्शंजी दर्शंजी उत्रा खंड पे आएं आख से आख मिलाने वारे कंडिटेट आप आप सुनला चारें आपकी मर्दी सब्सक्राइब अरे सर यहां बीजयती को 42 साल में एंट्वी मिली थी हमने 10 साल में राश्री पार्टी का दर्शा हसिल कर लिया है और फूरे हिंदुस्तान में आज घर घर हर आज़ी के जिनिवादी के अधर दर्शंजी मैं यह नहीं कह रहा किसी अधिकारी से जाके लड़ लो मैं यह नह सुन लिजेगा पूरी बात सुनिएगा फिर सवाल का जवाब दिएगा उस CM कंडिडेट जो की फौजी भी है मैं पूर फौजी इसले नहीं बोलता क्योंकि फौजी को कभी मैं रेटायर नहीं मांगता उस चहरे को आपने घोशित किया और ठाकुर जी की पार्टी से एक मं लुगा पूरी की पूरी पूरी पार्टी जो थी चुपी चुप कोई नहीं बोलेगा यह हुआ था ना राधिया दर गाई यही कार शुर्ण बादिगा इसलिए उससले खुंका लिए इसलिए अन पड़ों की जमात उपर से जो आज देखो देखो देखोंसा बगासिन का अब तो दस्ति में चेहरा खुजूर की तरह हो जाता है खुले तो आपके लेता गैर सेंड को रहा दानी घोशित करने की बात कर रहे थे कभी गैर सेंड कहें थे करता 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 है अपनी नेताओं को लेगाई सर कार्याले खोल दीजिए वाँ तो यह तो छोड़ दीजे मैंने कहा कि यह अब तो आप मुझे पर आए कि आज यूरोप अपने आपको भागा सिंग के वाइशक बोलते हो और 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 अब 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 आपको जिन्दा बात जिंदा बात के जिरी वाल जिन्दा बात बस हो गया गया ठाकुर जी जो बात कह रहे हैं वही बात तो आपके मंत्री भी कह रहे हैं तो विश्टी क्या गलत पोर रहे हैं विश्टी उधरन दे रहे थे कॉंग्रेस सातनकाल का उसका और भारते जंता पाटी के सांथानकाल में जंता ने स्वयम अंतर किया पांच वर्सों तक अरी सिरावज जी का साथानकाल जो अब दिज़्टा चार पूरे प्रदेश में हवी था पांसा ने जंता ने दिया वाजपा की सरकार आई वह आज लगा रहे हैं वह आप इना पहले वर्स लगाना शुरू कर दिये थे नहीं दो अजार पारे से बिश्टा चार हो रहा था ना और मैंवीन जी आयज़द कैसे सटकपर उपर के आरोप लगा रहे हैं गई दो जार से लगाने के लिए एगाने के लिए एप कर देश्टल में वे जनता शुरू पर ही गहा कि नहीं है और में संए जन्ता ने तने आपको घर आए डिटाया आपके अरओं coron is a two-day Monday crossing a Half-懂 ita श्रा जन्ता जरимо उन्itudes करनी देपकर केवल जनुर्ण फाइदों संडमी आपको तरफ 같은데 इस सब कउड़े निचेया ठाकुर जी जी ah उपाल जी तीवारी जी के शासनकाल से उठाई है तीवारी जी छोड़िये नित्यानंद स्वामी जप थे तो कोशारी जी यह कहते थे कि इन से अफसर स्याहि नहीं समझ रही उनको जिम्बा दे दिया फिर चर्चा उठी की अफसर शाही और कोशारी जी की नहीं बन रही तीवारी जी आये बोले तीवारी जी का दर्बार खुला है जिसका मन चाहे जो विश्टी जो होता था मैं वो ही बता रहा हूँ खंडूरी जी आया और पोले कि लगाम कर देंगे खोड सवार तरमाया की बाते होले बॉगणा दिया तो फिर अफसर शाही लंगत बम ले ले कब नहीं हुई ये बताईए ना थैंक यू सो मच बहुत बहुत शुक्रिया नमस्कार जाहिए जा भारत जा उत्रकर